Subscribe कीजिए Tushar Guruji Channel को और इस बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट कार वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
नमस्कार दोस्तों, मैं हूं तुषार और मैं हूं अभी भोपाल सिटी की star car decoration accessory shop में और आज यहां पर हम लोग हमारी लेटेस्ट Kia Seltos कार के अंदर इंस्टॉल करने वाले हैं फुल Android Stereo System. तो देखते रहिए मेरे साथ ये वीडियो। स्वागत है आपका Tushar Guruji Channel पे।
दोस्तों जैसे कि आप अभी देख रहे हैं, आज मेरे पास में Kia Seltos कार है और ये एक बेस वेरिएंट कार है जिसके अंदर आपको single din stereo system company install करके देती है। इस गाड़ी के अंदर अभी हम लोग full Android stereo system install करने वाले हैं, जैसा आपको Kia Seltos के टॉप वेरिएंट में देखने को मिलता है। तो अभी मेरे पास में ये हमन कंपनी का 10 इंच का फुल Android Stereo System है, जो कि Kia Seltos की जो फ्रेम है डैश की, उसके साथ में आता है। मतलब ये है कि जो Seltos का जो फ्रेम है वो पूरा निकल के ये पूरा फ्रेम वहाँ पर फिट हो जाएगा और प्रॉपर जैसा टॉप वेरिएंट का लुक आता है सेम एज it is वही लुक आपको ये स्टीरियो सिस्टम लगने के बाद में मिल जाएगा। तो अभी आप यहाँ देख पाएंगे ये हमन कंपनी का है, Android Stereo System है। इसके रियर साइड में आप देख पाएंगे कि कपलर इंस्टॉलेशन के लिए यहाँ पर पोर्ट दिए गए हैं। कपलर इंस्टॉलेशन से आपकी जो कंपनी की वायरिंग है वो कट नहीं होती है और आपका जो वारंटी रहता है कंपनी का वो लैप्स भी नहीं होता है। तो ये आप देख पाएंगे पूरा फाइबर से बना हुआ इसका फ्रेम भी साथ में आता है। हमन कंपनी ये आपको प्रोवाइड करती है। इसके अलावा आप देख सकते हैं कि हमन कंपनी आपको सारे वायर्स भी देती हैं। यहाँ आप देख पाएंगे कि इसमें दो यूएसबी पोर्ट आपको मिल जाते हैं और सारे वायर्स कपलर्स के साथ में मिलते हैं, जिससे जब आप इसको इंस्टॉल करवाएंगे तो वायरिंग में कोई कटिंग नहीं होगी और प्रॉपर ये इंस्टॉल हो पाएगा। यहाँ आप देख पाएंगे इसके अंदर आपको कंपनी एक जीपीएस भी देती है, माइक भी देती है और सारे वायरिंग्स भी आपको इस स्टीरियो सिस्टम के साथ में मिल जाते हैं। तो वीडियो को आप पूरा देखिएगा, इसका फुल इंस्टॉलेशन तो मैं आपको बताऊंगा ही। इसके बाद में ये जो Android Stereo System है इसके अंदर आपको क्या-क्या फीचर्स मिलते हैं तो वो भी आपको इस वीडियो के अंदर मैं बताने वाला हूँ। आप अभी यहाँ देख सकते हैं 10 इंच का हमारा कैप्टिव टच स्क्रीन है, जिसके लेफ़्ट साइड में आपको power button, home button, back button और वॉल्यूम अप डाउन बटन मिल जाती हैं। तो अभी हम लोग ये करेंगे कि हमारी जो गाड़ी के अंदर पहले से कंपनी वाला जो सिंगल डिन स्टीरियो सिस्टम है उसको निकालेंगे और ये आप देख पाएंगे कि जो डैशबोर्ड के ऊपर जो फ्रेम है वो पूरी फ्रेम को हम लोग निकाल के अलग कर लेंगे और जो हमारे स्टीरियो सिस्टम के साथ में फ्रेम आई है वो पूरी की पूरी यहाँ डैशबोर्ड पे इंस्टॉल होगी।
तो आप ये देख सकते हैं ये हमारा सिंगल डिन स्टीरियो सिस्टम है जो कि हमें गाड़ी के साथ में मिला था, इसको हम लोग ने निकाल के अलग कर दिया है। और अब यहाँ पर अब हम लोग हमारा जो हमन कंपनी का Android Stereo System है उसे यहाँ पर अब हम इंस्टॉल करने वाले हैं। तो वन बाय वन मैं आपको सारी चीज़ें इस वीडियो के अंदर बताने वाला हूँ। तो आप यहाँ देख सकते हैं जो हमारा डैशबोर्ड है ब्लैक कलर का है और ब्लैक कलर का ही हमारा ये फ्रेम भी है, तो कलर मैचिंग में आपको कोई प्रॉब्लम नहीं जाएगी। आप इसे इंस्टॉल होने के बाद में देखिएगा, आप बिलीव नहीं करेंगे, ये ऐसा लगेगा कि आपने इन बिल्ड ही आपको कंपनी ने गाड़ी के अंदर लगा के दिया है। तो अभी आप यहाँ पर देख पाएंगे हम लोग अभी सारे कपलर्स के थ्रू यहाँ पर वायरिंग कर रहे हैं, जिससे आपकी जो नई Seltos है उसमें कोई भी वायर कट नहीं होगा और आपकी जो कंपनी की वारंटी है वो भी लैप्स नहीं होगी। तो आप यहाँ देख पाएंगे जो सिस्टम के साथ में वायर्स मिले ऑलरेडी कपलर्स वाले मिले और कपलर टू कपलर इसकी फिटिंग हम लोग यहाँ पर अभी करने वाले हैं। इससे पहले हम लोग यहाँ पर करने करेंगे जो हमारा माइक है उसका सेटअप हम लोगों ने यहाँ पर राइट साइड में दिया है, ड्राइवर साइड में। ये माइक से आप हैंड्स फ्री कॉलिंग की फैसिलिटी यूज़ कर पाएंगे। जब भी किसी का कॉल आए या आप किसी को कॉल करें तो बिल्कुल इसी माइक के थ्रू आप अपना जो वॉइस है वो दूसरे को आउटपुट में दे पाएंगे। तो ये माइक की सेटिंग हम लोगों ने अभी कर दी है। इसके अलावा ये जीपीएस सेटिंग जो कि हमारा वाईफाई और इंटरनेट वगैरह को कनेक्टिविटी के लिए रहेगा, नेविगेशन के लिए रहेगा, तो ये जीपीएस भी आपको इस सिस्टम के साथ में मिलता है और इसका भी अभी हम लोग इंस्टॉलेशन करेंगे। यहाँ पर आप देख पाएंगे कि अभी हम लोगों ने जो कपलर्स और पावर सप्लाई यहाँ पर दे दी है, तो हमारा जो सिस्टम है यहाँ पर ऑन हो चुका है। ऑन होने के बाद में अभी सिर्फ हमें ये करना है कि जो हमारे जीपीएस है, माइक है, उसका कनेक्शन इसमें देना है और सिर्फ ये फ्रेम को फिट करना है। सिर्फ ये होने के बाद में हमारा सिस्टम यहाँ पर ऑन हो जाएगा। तो अभी आप यहाँ देख पाएंगे हमारा जो जीपीएस था वो यहाँ पर डैशबोर्ड पे इंस्टॉल कर दिया गया है, माइक इंस्टॉल कर दिया गया है। अब सिंपली हमें फ्रेम को यहाँ पर अटैच करना है। तो आप यहाँ देख सकते हैं कि ये जो हमारी फ्रेम है अब यहाँ पर इंस्टॉल हो चुकी है। अब आपको मैं इस हमन कंपनी का जो 10 इंच का हमारा एंड्रॉयड जो सिस्टम है इसके फंक्शंस और फीचर्स मैं आपको वन बाय वन बताता हूँ। सबसे पहले आप देख पाएंगे कि जो उसका टच है बहुत स्मूथ है, कैप्टिव टच है। और यहाँ मेजरमेंट भी आप देख लीजिए भाई, टेप से नाप के बता रहा हूँ, 10 इंच का ये एंड्रॉयड जो सिस्टम आपको मिलता है हमन कंपनी का। चलिए वापस आते हैं और यहाँ आप देख पाएंगे ग्राफिक्स में आपको बहुत सारे इसमें अलग-अलग फंक्शन मिल जाते हैं। यदि आपको अपने पसंद का चाहिए तो बिल्कुल प्ले स्टोर पे जाइए और जो भी वॉलपेपर आपको डाउनलोड करना है एप्लीकेशन के थ्रू आप कर सकते हैं। यहाँ आप देखिए रेडियो के लिए कुछ इस तरीके से आपको यहाँ पर ग्राफिक्स मिलता है जो कि बहुत बढ़िया है, ब्लैक कलर में आपको ग्राफिक्स दिया गया। वॉल्यूम अप डाउन करने के लिए भी यहाँ पर आप देखिए हमारे जो स्टीयरिंग व्हील कंट्रोल है उससे हम लोगों ने इसका कनेक्शन किया है, तो यहाँ पर आपको स्टीयरिंग व्हील फंक्शन भी मिल जाते हैं। म्यूज़िक सुनने के लिए यदि आपने यूएसबी के अंदर पेन ड्राइव लगाई है तो यहाँ पर कुछ इस तरीके से आपको इसका स्क्रीन देखने को मिलेगा। वॉल्यूम अप डाउन करने के लिए भी आपको टच वाला यहाँ पर सिस्टम दिया गया है। इसके बाद लेफ़्ट साइड में भी आपको वॉल्यूम अप डाउन कर, करने के लिए टच बटन्स दी गई है। तो कुछ इस तरीके से आपको मिल जाता है म्यूज़िक सिस्टम की थीम। ये जो Android Stereo System है इसके अंदर आपको वन ईयर की वारंटी मिलती है हमन कंपनी की। और अब चलते हैं हम लोग हमारे गाड़ी की जो ब्लूटूथ सेक्शन है, तो इसके अंदर आप ब्लूटूथ भी कनेक्ट कर पाएंगे। अपने मोबाइल फ़ोन को आप ब्लूटूथ से कनेक्ट कीजिए और बिंदास इसके अंदर आप अपने गाने चलाइए। यहाँ पर मैं आपको दिखा देता हूँ तो फुल एचडी इसका डिस्प्ले है। ये मेरी कुछ चैनल के यहाँ पर वीडियोस आपको प्ले करके बताता हूँ। तो यहाँ आप देख सकते हैं जो वीडियो की क्वालिटी वो बहुत बढ़िया मिलेंगी आपको। फुल एचडी वीडियो यहाँ पर सपोर्ट सिस्टम मिल जाता है। तो बिल्कुल आप पेन ड्राइव से के अंदर अपने जितने भी जो भी पसंद वाले आपकी वीडियो है बिल्कुल इसके अंदर डाल लीजिए, या फिर आप इस मोबाइल फ़ोन से अपने सिस्टम को मिरर लिंक कर लीजिए। तो जो भी आप अपना मोबाइल फ़ोन के अंदर चलाएंगे वो इस स्क्रीन के अंदर आपको देखने को मिल जाएगा। यहाँ आप देख पाएंगे गूगल क्रोम यहाँ पर ओपन करके बता रहा हूँ, तो ये गूगल गूगल क्रोम की फैसिलिटी भी आपको इसमें मिल जाती है क्योंकि Android Stereo System है। यहाँ आप देख पाएंगे तो ये है हमारा प्ले स्टोर, जिसके अंदर आप जो भी एप्लीकेशन आपकी अच्छी है, आपको लगता है कि इसकी ज़रूरत है, तो बिल्कुल आप यहाँ पर डाउनलोड कर पाएंगे। ये हमारा सेट, सेटिंग वाला सिस्टम है। इस सेटिंग्स के अंदर आपको इस स्टीरियो सिस्टम की सारी सेटिंग्स मिल जाएंगी। ये ओरियो के ऊपर बेस करता है। जी हाँ दोस्तों, ये इसके अंदर एंड्रॉयड जो है ओरियो है और मैं आपको इसको चालू करके भी बताता हूँ कि ओरियो किस तरीके से इसमें वर्क करेगा। तो यहाँ पर आपको इस हमन कंपनी के सिस्टम में ओरियो मिल जाता है। तो देखिए यहाँ पर ओरियो का सिंबल भी आ गया है। फाइव फिंगर्स से आप इसके अंदर टच कर पाएंगे। और यहाँ आप देखिए सेटिंग्स हो गई हमारी। बैक बटन से मैं बैक किया तो ये हम वापस बैक आ गए। ये इसके अंदर आप आप देख सकेंगे कि यहाँ पर आपको जो आ, टच है वो तो स्मूथ है ही। और ये देखिए हमारा ये है कैलेंडर, यहाँ पर आपको कैलेंडर भी मिल जाता है जो कि इनबिल्ट है इसके अंदर। और ये है हमारा नेविगेशन, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, कहीं भी आप बाहर जाते हैं तो नेविगेशन की आपको ज़रूरत पड़ती है, तो इसके अंदर इनबिल्ट नेविगेशन भी मिल जाता है। और यहाँ आप देखिए तो कार से रिलेटेड जो सिस्टम फंक्शन सेटिंग्स है वो भी आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगी। तो ओवरऑल ये जो सिस्टम है बहुत बढ़िया है। यदि आपने अपनी Kia Seltos खरीदी है और उसके अंदर सिंगल डिन स्टीरियो सिस्टम है तो बिल्कुल आप ये Android Stereo System अपनी गाड़ी के अंदर लगवा सकते हैं। तो ये जिस तरीके से हमारा मोबाइल फ़ोन वर्क करता है Android mobile, same as it is ये सिस्टम भी वर्क करेगा। यहाँ आप देख पाएंगे जो इंटरनल मेमोरी है आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगी। इसके अलावा आप पेन ड्राइव वगैरह लगाते हैं तो वो मेमोरी भी आपके यहाँ यहाँ पर शो हो जाएगी। तो ओवरऑल ये जो सिस्टम है बहुत बढ़िया है Kia Seltos के लिए।
फिर से मैं आपको बताता हूँ, ये हमारा जो म्यूज़िक सिस्टम है उसका डिस्प्ले कुछ इस पर इस तरीके से रहेगा। लिस्ट वगैरह जो है आपकी म्यूज़िक की, आप उसको अप एंड डाउन इस तरीके से कर पाएंगे। तो दोस्तों ये जो सिस्टम है इससे प्राइस से रिलेटेड जानकारी आपको चाहिए तो डिस्क्रिप्शन में मैंने कॉन्टैक्ट नंबर शेयर किया है, आप बिल्कुल कॉन्टैक्ट करके इस सिस्टम की प्राइस से रिलेटेड जानकारी ले सकते हैं। दोस्तों इसके अलावा आप इस सिस्टम के अंदर रिवर्स पार्किंग कैमरा को भी अटैच कर पाएंगे। यदि आपका कैमरा गाड़ी में लगा हुआ है तो उसका जो डिस्प्ले है वो भी आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। इस स्टीरियो सिस्टम में एक फंक्शन और है, वो है मिरर लिंकिंग की। तो आप अपने मोबाइल फ़ोन को मिरर लिंक कर सकते हैं इस सिस्टम के साथ में। तो जैसा आपके मोबाइल फ़ोन के अंदर जो डिस्प्ले रहेगा सेम एज it is वो डिस्प्ले आपको यहाँ पर मिल पाएगा। इसके अंदर आपको ब्लूटूथ फैसिलिटी तो मिल जाती है, यूएसबी पोर्ट, पेन ड्राइव की फैसिलिटी मिल जाती है। इसके अलावा आप हॉटस्पॉट ऑन करके इसके अंदर वाईफाई से ऑन करके पूरा इंटरनेट यूज़ इसमें कर पाएंगे। तो जैसा हमारा मोबाइल फ़ोन होता है सेम एज इट इज़ उस, उसी तरह से आप इस स्टीरियो सिस्टम को यूज़ कर पाएंगे। इसके अलावा हम यहाँ देखिए तो यहाँ पर जो हमारी कार की सेटिंग्स वगैरह रहती है, स्टीयरिंग व्हील से लेकर GPS, sound setting, function setting, navigation settings, तो वो सारी सेटिंग्स भी इसके अंदर अवेलेबल हैं। इसका जो लेफ़्ट साइड में आपको कैप्टिव टच वाली बटन्स मिल जाती है। स्टीयरिंग व्हील कंट्रोल्स के साथ में इसको हम लोगों ने कनेक्शन दिया है, तो आप जो कुछ भी वॉल्यूम अप डाउन या वीडियो को नेक्स्ट करना है, पॉज करना है, तो वो आप स्टीयरिंग व्हील से इसका कंट्रोल ले पाएंगे।
दोस्तों आज के लिए वीडियो में इतना ही। वीडियो आपको कैसा लगा मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। मिलते हैं ऐसी नेक्स्ट वीडियो के साथ में, तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद, जय भारत।